Hellow friends, आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं मूंगफली। मूंगफली का देखते हैं जल्दी से। वानस्पतिक नाम, मूंगफली का वानस्पतिक नाम होता है अरेकिस हाइपोजिया। ये अरेकिस हाइपोजिया जो है ग्रीक वर्ड है, ग्रीक भाषा से लिया गया है। और अगर मूंगफली की फैमिली देखें हम तो यह है लेग्यूमिनेसी। लेग्यूमिनेसी को बोलते हैं फैबेसी, फैबेसी फैमिली। और इसका क्रोमोसोम नंबर अगर देखें तो two N is equal to forty, two N बराबर चालीस इसका क्रोमोसोम नंबर है। अगर मूंगफली को और किस नामों से जाना जाता है इसकी बात करें तो मूंगफली को इंग्लिश में बोलते हैं Groundnut, इसके अलावा बोलते हैं peanut, earth nut, Manila nut और मंकी नट। इन नामों से Groundnut को जाना जाता है। क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि Groundnut को और किस नाम से जाना जाता है, तो इस चीज़ को जरूर याद रखें। इसके बाद देखते हैं ओरिजिन, तो इसका ओरिजिन जो है दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका ब्राजील इसका ओरिजिन है, इसका उत्पत्ति स्थल। अगर उत्पादन की बात करें, प्रोडक्शन की, तो प्रोडक्शन में जो है चाइना फर्स्ट है, इंडिया सेकंड रैंक पे है प्रोडक्शन के में। और अगर एरिया की बात करें, एरिया अर्थात क्षेत्र, क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो इंडिया पहले नंबर पे है। इंडिया में सबसे ज़्यादा क्षेत्र पे लगाया जाता है मूंगफली को वर्ल्ड में। और जो ये अरेकिस है, अरेकिस हाइपोजिया, ये जो इसका वानस्पतिक नाम है, अरेकिस का अर्थ होता है दलहनी या फली, और जो हाइपी, हाइपोजिया वर्ड है इसका अर्थ होता है भूमि के अंदर पैदा होने वाला या भूमि के अंदर पाए जाने वाला। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखेंगे, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और अगर इसमें देखें इसके दानों में, इसके दानों में ऑयल परसेंटेज होता है पैंतालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट इसके दानों में तेल पाया जाता है। इसके अलावा अगर देखें तो इसके दानों में छब्बीस परसेंट, ट्वेंटी सिक्स परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। और कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो इसमें दस से ग्यारह परसेंट कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं, ऑयल में, इसके तेल में ओलिक एवं लिग्लिको, ओलिक एवं लिग्लिको अम्ल पाया जाता है। साथ ही इसमें थायमीन, राइबोफ्लेविन और निकोटिनिक एसिड भी पाया जाता है। ठीक है, मक्का एक सी, सॉरी, मूंगफली एक सी थ्री प्लांट है, मूंगफली एक सी थ्री प्लांट। हमने लास्ट क्लास में देखा था मक्का, मक्का एक सी फोर प्लांट था, ये सी थ्री प्लांट है। C three plant, C four plant, can plant, ये क्या होते हैं इसके बारे में आपको बायोलॉजी में अच्छे से पढ़ाया जाएगा। अभी बस आप इतना याद रखिए कि कौन सी थ्री प्लांट है और कौन सी फोर प्लांट है। अगर आगे देखें हम तो जड़ों में नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया, ये जो लेग्यूमिनेसी क्रॉप है, लेग्यूमिनेसी फैमिली है, इसके सभी लेग्यूमिनेसी में जितने भी क्रॉप आते हैं सबकी जड़ों में राइजोबियम पाया जाता है बैक्टीरिया, जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। पर एक क्रॉप ऐसा है जिसमें नाइट्रोजन, जो लेग्यूमिनेसी है, लेग्यूमिनेसी है बट उसमें उसकी जड़ों में गांठें नहीं पाई जाती, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता, वो क्रॉप है राजमा।
इसको ध्यान रखेंगे। राजमा एक ऐसा फसल है जो कि दलहनी फसल है, लेकिन नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता है। इसके अलावा एक और क्रॉप है ढैंचा। इसकी जड़ों में, जड़ों के साथ साथ इसकी ये जो ढैंचा है इसकी जड़ों के साथ साथ इसके स्टेम में भी गांठें पाई जाती हैं, ठीक है, ढैंचा और ये राजमा। इसके बाद आगे देखते हैं, मूंगफली जो है एक स्वपरागित फसल है, स्वपरागित फसल है मूंगफली। मक्का में हमने देखा था वो परपरागित फसल थी, ये स्वपरागित फसल है। कुछ जाति, कुछ जाति में परपरागण पाया जाता है। ये स्वपरागित फसल है लेकिन सिर्फ कुछ जाति में परपरागण पाया जाता है। और भारत में उगाई जाने वाली तिलहनों में फर्स्ट स्थान है मूंगफली का। जितने भारत में जितनी भी मूंग तिलहनी फसल उगाई जाती हैं उसमें सबसे ज़्यादा एरिया पे मूंगफली उगाया जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। इसमें विटामिन ई, विटामिन ई पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है और विटामिन ई के अलावा फास्फोरस, कैल्शियम, आयरन भी पर्याप्त, आयरन भी पाया जाता है। भारत में मूंगफली लाने का श्रेय जो है, भारत में जो मूंगफली लाने का श्रेय है ये जेसुफ फादर को जाता है। और अगर मूंगफली की खली की बात करें तो उसमें सात से आठ परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है, सात से आठ परसेंट नाइट्रोजन। और मूंगफली को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, वर्गीकृत किया गया है दो भागों में। एक होता है बंच टाइप, एक होता है स्प्रेडिंग टाइप। बंच टाइप अर्थात सीधे गुच्छों में बढ़ने वाले और स्प्रेडिंग टाइप अर्थात रेंग कर बढ़ने वाले, ठीक है। तो जो बंच टाइप है उसका वानस्पतिक नाम है अरेकिस हाइपोजिया सब स्पीसीज फेस्टिगाटा, ठीक है। और जो स्प्रेडिंग टाइप है, जो रेंग कर बढ़ने वाले हैं, उसका है वानस्पतिक नाम अरेकिस हाइपोजिया सब स्पीसीज प्रोकम्बेंस, ठीक है। इसके बाद इसमें अंतर क्या है दोनों में ये देख लेते हैं, डिफरेंस क्या क्या है। जो बंच टाइप है, जो सीधे बढ़ने वाली किस्म है, वो कम अवधि की होती है, ठीक है। और जो रेंग कर बढ़ने वाली है वो लंबी अवधि की होती है। और जो सीधे बढ़ने वाली किस्म है, बंच टाइप है, वो अधिक उपज देती है और जो स्प्रेडिंग टाइप है वो देर से पकती है, ठीक है। और इसमें जो मेन इम्पोर्टेंट अंतर है कि जो बंच टाइप है इसमें डोरमेंसी, डोरमेंसी मतलब सुसुप्ता अवस्था नहीं पाई जाती इसकी सीड में। और जो स्प्रेडिंग टाइप है, स्प्रेडिंग टाइप में डोरमेंसी पाई जाती है, सुसुप्ता अवस्था पाई जाती है। अब जलवायु की बात करें तो जो groundnut है ये लंबे तथा गर्म, गर्म जलवायु की फसल है। और इसमें जो है जर्मिनेशन के टाइम पे टेम्परेचर चाहिए होता है चौदह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस जर्मिनेशन के टाइम पे टेम्परेचर चाहिए होता है। और इसकी वेल ग्रोथ, अच्छी बढ़वार के लिए इक्कीस से छब्बीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की आवश्यकता होती है तापमान की। और इसके बाद देखें तो ये जो मूंगफली है ये ट्रॉपिकल क्रॉप है, यानी उष्ण कटिबंधीय फसल है। और सॉइल की बात कर लें तो इसके लिए सैंडी लोम सॉइल, सैंडी लोम अर्थात बलुई दोमट मृदा उपयुक्त होती है।
मूंगफली की जो बुआई है खरीफ सीजन में जून के थर्ड वीक, जून माह के थर्ड वीक से लेके जुलाई माह के सेकेंड वीक तक कर देनी चाहिए, ठीक है। जून माह के थर्ड वीक से सेकेंड माह, जुलाई मंथ के सेकेंड माह, सेकेंड वीक तक, ठीक है। और फर्टिलाइजर की बात करें इसमें तो इसमें नाइट्रोजन देना चाहिए 20 किलोग्राम और फिर फास्फोरस 60 किलोग्राम और पोटाश 40 किलोग्राम। पोटाश इसमें नाइट्रोजन 20 किलोग्राम, अभी तक हमने जितना भी क्रॉप पढ़ा था उसमें नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा देते थे, बाकी जो न्यूट्रिएंट है फर्टिलाइजर है वो कम देते थे। इसमें नाइट्रोजन कम क्यों दे रहे हैं? क्योंकि ये जो है ये पल्स क्रॉप है, पल्स क्रॉप दलहनी फसल, जितने भी दलहनी फसल होते हैं वो वातावरण से नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं, इसलिए इन्हें जो है नाइट्रोजन कम दिया जाता है। इसका जो है सोइंग टाइप पे सीड ट्रीटमेंट करते हैं राइजोबियम कल्चर से, राइजोबियम कल्चर, राइजोबियम कल्चर का जो है पाउडर आता है राइजोबियम कल्चर, उससे सीड को ट्रीट करते हैं, ट्रीटमेंट सीड ट्रीटमेंट करते हैं ताकि जो नाइट्रोजन फिक्सेशन है वो अच्छे तरीके से हो सके, ठीक है। तो फर्टिलाइजर में 20 किलोग्राम नाइट्रोजन, साठ साठ किलोग्राम फास्फोरस और 40 किलोग्राम पोटास पर हेक्टेयर के हिसाब से। अगर सीड रेट की बात करें तो जो बंच टाइप है, जो सीधे बढ़ने वाली है, वो 80 से 85 किलोग्राम पर हेक्टेयर, ठीक है। और इसका जो स्पेस होता है, दो पंक्तियों की जो दूरी होती है, दो पंक्तियों की जो दूरी है वो होती है 30 सेंटीमीटर, ठीक है। और जो स्प्रेडिंग टाइप है, रेंकर बढ़ने वाले हैं, उसकी जो सीड रेट है वो 60 से 80 किलोग्राम पर हेक्टेयर है। और इसका जो दो पंक्तियों के बीच की दूरी है, रो स्पेस है, वो 45 सेंटीमीटर है। बंच टाइप की 30 सेंटीमीटर और फिर ये स्प्रेडिंग टाइप की 45 सेंटीमीटर, ठीक है। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, इसको स्टार मार्क करके लिख लेंगे कि मूंगफली में जो पैगिंग की क्रिया है, पैगिंग, ये 55 दिन में होती है, 55 दिन में, करेक्ट 55 दिन, ये 55 दिन में होती है मूंगफली में पैगिंग की क्रिया, ठीक है। वीड कंट्रोल, वीड कंट्रोल के लिए हम कौन कौन से वीडीसाइड का उपयोग करते हैं, तो टॉक ई ट्वेंटी फाइव एंड मेटाक्लोर, ये दोनों हर्बिसाइड का यूज करते हैं। अगर इनमें इंसेक्ट की बात की जाए, कीट की बात की जाए, तो माहू एंड थ्रिप्स, दो ये जो कीट हैं ये लगते हैं। मेन जो है थ्रिप्स, थ्रिप्स जो है जब हम सोइंग कर देते हैं तो उसके बाद जब चार से छह पत्ती निकल आती हैं, चार छह पत्ती जब हमारे पौधे में निकल आती हैं, जब तब थ्रिप्स का अटैक होता है और वो पत्तियों के रस को चूस लेती हैं, तो हमको उस टाइम पे किसी भी फंगिसाइड या फिर का प्रयोग करना चाहिए थ्रिप्स के लिए, ठीक है।
और रोग की बात कर लें, डिजीज की बात कर लें, तो इसमें टिक्का रोग जो कि कवक द्वारा होता है, इंपॉर्टेंट है। ये दो कवक के द्वारा होता है, एक होता है सर्कोस्पोरा परसोनाटा और एक है सर्कोस्पोरा एर्चेडिकोला। एक है आपका पहले होता है सर्कोस्पोरा परसोनाटा, उसके बाद जो टिक्का रोग होता है वो सर्कोस्पोरा एर्चेडिकोला के कारण होता है। कटाई की बात करें इसमें तो अलग अलग किस्मों के अनुसार 120 से लेके 150 दिन तक ये पकता है, पककर तैयार होता है तब इसकी कटाई करते हैं। उपज की बात कर ले तो इसकी एवरेज यील्ड जो है 15 से 20 क्विंटल पर हेक्टेयर फली, ठीक है। और फिर ये कैश क्रॉप है, कैश क्रॉप मतलब नकदी फसल, जिसको कटाई करके तुरंत बेचो और वो तुरंत पैसा हाथ में आए, इस टाइप का क्रॉप को कैश क्रॉप कहते हैं। कैश क्रॉप का और कौन एग्जाम्पल क्या है, गन्ना, आलू, ये सभी जो है कैश क्रॉप है, ठीक है। आ, कैल्शियम, कैल्शियम की कमी के कारण दानों का विकास नहीं हो पाता है। अगर आ, जो आवश्यक न्यूट्रिएंट है, सत्रह आवश्यक न्यूट्रिएंट जो है, उसमें से अगर कैल्शियम की कमी हो जाए इसमें, तो इसके दाने का जो विकास है वो रुक जाता है, ठीक है। और मूंगफली में इतना ही। और कैश क्रॉप, हम अगला क्रॉप देखते हैं। आ, अगला क्रॉप है अपना arhar. arhar को और क्या बोलते हैं, Red gram और pegion pea, ठीक है। आ, हर क्रॉप की जो अदर नाम है उसको भी याद कर लेंगे क्योंकि पूछ लिया जाता है। अगर इसका वानस्पतिक नाम देखें तो कैजेनस कजान इसका वानस्पतिक नाम है। इसकी फैमिली देखें तो लेग्यूमिनेसी, लेग्यूमिनेसी फैमिली को और क्या बोला जाता है, फैबेसी फैमिली। और ग्रेमिनी फैमिली को और क्या बोला जाता है, पोएसी फैमिली। इसका क्रोमोसोम नंबर देखें तो टू एन बराबर ट्वेंटी टू है। ओरिजिन भारत या अफ्रीका माना जाता है इसका। और भारत में उगाए जाने वाली दलहनी फसल में चना, चना जो है फर्स्ट नंबर पे है, और जो हमारी arhar है, arhar जो है ये सेकंड नंबर पे है। चना फर्स्ट और फिर जो arhar है वो सेकंड नंबर पे भारत में उगाए जाने वाली दलहनी फसलों में स्थान। अगर इसमें दा, इसके दाल में देखें तो 20 से 21 परसेंट, ट्वेंटी से 21 परसेंट इसमें प्रोटीन पाया जाता है। और 75 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले जो एरिया है वहाँ सफलतापूर्वक जो है arhar का उत्पादन किया जा सकता है। arhar बहुवर्षीय फसल है, arhar एक बहुवर्षीय फसल है, परंतु जो arhar है उसको एक वर्षीय फसल के रूप में उगाया जाता है, ठीक है। arhar का पुष्प द्विलिंगी होता है, इसका पुष्प जो है द्विलिंगी होता है, और इसमें जो पुंकेसर होते हैं उसकी संख्या 10 होती है, जो कि नाइन प्लस वन होता है, ठीक है। और ये एक स्वपरागित फसल है।
और इसमें जो है जर्मिनेशन के लिए टेम्परेचर होता है, जलवायु की बात करें तो 20 से 25 डिग्री सेल्सियस जर्मिनेशन टाइम पे चाहिए होता है और इसकी वेल ग्रोथ अच्छी बढ़वार के लिए 30 से 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। सीड रेट की बात करें तो 12 से 15 किलोग्राम इसका सीड रेट है पर हेक्टेयर और जो इसकी स्पेसिंग है वो होती है 60 इंटू थर्टी सेंटीमीटर। ये जो फर्स्ट में लिखा होता है ये रो होता है और सेकंड में लिखा होता है ये प्लांट होता है। Row to row 60 centimetre distance, plant to plant 30 centimetre distance, ठीक है। अगर फर्टिलाइजर की बात करें तो 30 रेशियो 60 रेशियो 40 अर्थात 30 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस और फिर 40 किलोग्राम पोटास, ठीक है, इसको याद रखेंगे। आ, जो फर्टिलाइजर डोज है उसका एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जैसे सीरियल में four ratio two ratio one, जो पल्सेस हैं उसमें one ratio two ratio one इस तरह से, अर्थात जैसे कि इसको देखिए तीस, इसका दुगना साठ और फिर यहाँ तीस से चालीस, ठीक है, ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है याद करने का। और फिर इसमें जिंक की कमी, जिंक की कमी जो है होती है अगर arhar के फसल में तो उसके लिए 20 से 25 किलोग्राम जिंक सल्फेट देना चाहिए, ठीक है। और इसमें दाना एवं डंठल का जो रेशियो होता है, दाना एवं डंठल का रेशियो देखें तो वन रेशियो सिक्स से आठ तक होता है, अर्थात एक भाग जो है इसका दाना एवं छः से आठ भाग इसमें जो है डंठल निकलता है, ठीक है। इसके लिए दोमट मृदा उपयुक्त होती है, दोमट मृदा उपयुक्त होती है। और फिर जो पाला होता है, फ्रॉस्ट, पाला बहुत ही हानिकारक होता है arhar के लिए, ठीक है। और इसका भी वर्गीकरण किया गया है रंग एवं बढ़वार के आधार पर। पहला है केजेनस इंडिकस बाई कलर और दूसरा है केजेनस इंडिकस फ्लेवस, ठीक है। तो जो बाई कलर है वो देर से पकती है, जो फ्लेवस है वो जल्दी पकती है, और जो बाई कलर है वो ऊंचा पौधा है और जो फ्लेवस है वो जो है छोटा पौधा है। और जो बाई कलर है उसमें चार से पांच दाने होते हैं, इसके जो पॉड होता है उसमें चार से पांच दाने होते हैं, और फिर जो फ्लेवस होता है उसमें दो से तीन दाने होते हैं, ठीक है। अगर हर्बिसाइड की बात की करें, इसमें खरपतवार नाशी की बात करें तो एलाक्लोर एवं बेसालिन का प्रयोग करना चाहिए। इंसेक्ट देख लेते हैं इसमें कौन कौन से लगते हैं। Pod borer, pod fly, fly moth, fly moth, fly moth, इसके अलावा हैरी कैटरपिलर एवं लीफ हॉपर इसमें जो है इंसेक्ट लगता है, कीट लगता है। डिजीज इसमें विल्ट और स्टेम रोट जो है मुख्य डिजीज है। अगर इसके यील्ड की बात कर ली जाए तो 20 से 25 क्विंटल पर हेक्टेयर जो है इसकी यील्ड प्राप्त होती है हमको। इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है इसमें देख लेते हैं हम।
जो arhar का फल है उसको पोड बोला जाता है। जितने भी पल्स क्रॉप हैं उनके फल को पॉड बोला जाता है, ठीक है, इस चीज को याद रखेंगे। और जैसे कुकर बीट्स के फल को पेपो बोला जाता है। और फिर इसमें जो है arhar में, arhar में टैप रूट पाया जाता है, ठीक है, टैप रूट सिस्टम होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये याद रखेंगे, ठीक है। तो arhar को भी यही खत्म करते हैं। वेराइटी हम नहीं पढ़ रहे हैं किसी भी चीज़ का, अगर इंपॉर्टेंट कुछ होगा तो वो बता देंगे। और वेराइटी की जो लिस्ट है आपको एक साथ हम सारे क्रॉप का दे देंगे, आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही, थैंक यू।